हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। Welcome back again on my channel Engineer By Heart. So आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपको ये जो hub motor आती है अपनी 1000 watt की, इसके अंदर दिखाऊँगा कि इसके अंदर क्या चीजें होती है, इसका कंस्ट्रक्शन दिखाऊँगा। So let's begin what is inside it. Okay, तो इस hub motor की जो ये प्लेट है, इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें आपको नट बोल्ट्स मिलेंगे एलन की के, ठीक है। और जो एलन की का साइज है जो इसमें आपका लगेगा वो आपका है फोर एम एम का, ठीक है। तो फोर एम एम के जो एलन की आप उससे इसको खोल सकते हैं। तो बेसिकली वैसे मैंने सारे खोल के रख लिए हैं और इसको भी आसानी से आप खोल सकते हैं। इसको निकाल लीजिए बाहर आप खोल के। तो इसके जो है नट बोल्ट सारे अपन ने खोल लिए हैं। मैं आपको इसकी दूसरी साइड से भी दिखा देता हूँ, ठीक है। और ये जो मोटर है, ये खैतान कंपनी की काफ़ी अच्छी मोटर है और इसकी रिपोर्ट काफ़ी अच्छी आई है, है ना। हम प्रेफरेबली यही यूज़ करते हैं। और चलो ठीक है, अब मैं मेन बात बताता हूँ आपको। तो इसको खोलने का जो तरीका है ना, वो कुछ इस तरीके से है कि आपको जो है इसके साथ जबरदस्ती नहीं करनी है कि आप सोच रहे हैं कि हथौड़ा लूं और पेचकस से मैं मार मार के उसको बिल्कुल बाहर निकाल दूं, तो बिल्कुल ऐसा मत कीजिएगा, ये आपकी hub motor को डैमेज कर देगा। आप इसको देखिए गौर से, इसके साइड में यह आपको एज दिख रही होगी, ठीक है। अंदर की तरफ देखिए, जो जहां मेरी फिंगर है, मैं एक मिनट क्लियर कर देता हूं, है ना। तो ये, तो ये जो सर्कुलर एज है, ये अपनी सिल्वर कलर की, इसके पीछे ब्लैक कलर की, तो बस यहीं पे इसमें बीच में जो है ग्लू लगी रहती है, बस हमको उसको हल्का सा जो है प्रेस करके बाहर निकालना है, ठीक है। तो आपको सिर्फ जो है अभी इसमें एक पेचकस लेना है, ठीक है। इसकी हल्की सी एज में फंसाना है और हल्का सा इसको बाहर पुश करना है। हल्का सा प्रेशर लगाएँगे तो ये बाहर हो जाएगी, लेकिन सिर्फ एक जगह पे नहीं, आपको जब घुमाएँगे तो आपको रोटेट कर करके ऐसे करना पड़ेगा, ताकि अपना जो ये रिम है इसमें आपका एक्सेसिव प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए। अगर यहाँ पे प्रेशर आया तो रिम बैंड हो जाएगी। तो इसको आप खोल सकते हैं ऐसे करके। जब आप पूरा खोल लेंगे तो जब आप इसको घुमाएँगे, जब आप इसको घुमाएँगे तो अपने आप ये बाहर आ जाएगा। कोई आपको मतलब, आ, उसमें ज्यादा जबरदस्ती नहीं करनी है, ठीक है। तो इसका कवर है, यहाँ पे लगेगी ग्लू, ठीक। जब हम फिक्सिंग करेंगे तो यहाँ पे ग्लू लगा के जरूर करना पड़ेगा, नहीं तो जो अंदर है पानी जाने का चांस रहेगा, ठीक है। इसमें देख लीजिए कौन सी बेयरिंग है, 6204, ठीक है। तो इस मोटर के अंदर ये है आपके वाइंडिंग, ठीक है, इनसे पोल बनते हैं। और ये देखिए इसके कॉर्नर पे जो आपको रेक्टेंगल मिल रहा है अंदर की तरफ, ये है आपका मैग्नेट। तो जो स्टेटर है आपका, स्टेटर बोले तो ये, ये आपका स्टेशनरी रहेगा और रोटर इसमें आपका घूमता है, ठीक है। तो इसमें रोटर जो है आपका सेंटर वाला, ये स्टेशनरी रहेगा, ठीक है, और जो इसका स्टेटर है वो घूमेगा, है ना। तो आप इसको ऐसे इंटरचेंज कर सकते हैं नेम में। बाकी जो आप दूसरी मोटर आती है उसमें आपका रोटर घूमता है और स्टेटर फिक्स रहता है। यह है आपका हॉल सेंसर। हॉल सेंसर काफी अच्छे से पेस्टिंग की गई है तो एक मिनट में आपको एक सैंपल दिखाता हूँ जरा, रुकिएगा। यहाँ पे देखो मेरे पास में दो टाइप के हॉल सेंसर हैं, ठीक है? अगर मैं इस मोटर की बात करूँ तो इसमें दो व्हाइट आजू बाजू है, सेंटर में लाल है। मतलब देखिए मेरे पास भी एक एक्स्ट्रा में है ये हॉल सेंसर, तो बेसिकली ये लगना चाहिए, है ना? लेकिन ऐसा नहीं है, आप जो है इस पे जो नंबर रहता है हॉल सेंसर के अंदर उस पर डिपेंड करता है आपको कौन सा लगेगा, ठीक है? तो साइज वाइज तो ठीक है, चल जाएगा। बाकी कभी ये खराब हुआ तो फिर मैं उस दिन आपको बताऊंगा इसमें कौन सा लगेगा, ठीक है? क्योंकि बहुत लोग क्या है इंफॉर्मेशन मांगते हैं कि इसकी जो वाइंडिंग है कॉपर है कि नहीं है, तो आपकी कॉपर वाइंडिंग है पहली बात तो, और इसकी लाइफ कैसी रहेगी, क्या कैसा है, तो मैं इसलिए मैंने जो है इसको teardown किया है ताकि इसके अंदर जो है आप देख सकें। इसकी पैकिंग भी करेंगे अपन अच्छे से बिल्कुल, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा पूरी। तो इसकी शाफ्ट है, देखिए इसमें ग्रूव बने हुए हैं आपके। तो आपको जो है जहां पे ब्रेक लगता है वो वाला साइड बाहर निकालना है। जब आप वाइंडिंग करेंगे अगर बाई चांस खराब होती है तो फिर आप उस तरफ उस तरफ का भी निकाल के फिर आप कर सकते हैं। जैसे आपने इस तरफ का निकाला वैसे आपको उस तरफ का निकालना है। तो बेसिकली ये इसका कंस्ट्रक्शन था, है ना, और इसमें ऐसा कुछ नहीं रहता है। अब चलो इसकी पैकिंग करते हैं अपन, ठीक है। तो पैकिंग में देखिए आप इसके एजेस पे जो है ग्लू लगा हुआ है ब्लू कलर का। तो आप इसमें कौन सा ग्लू यूज करेंगे? आप इसमें यूज कीजिएगा जो क्विक फिक्स आता है ना, बस वही यूज करना है आपको। तो इसकी एजेस पे लगा के अपन जो है प्लेट लगा देंगे, नट बोल्ट कस देंगे ताकि वो वाटर प्रूफिंग कर देगा। आप चाहें तो जो अपना ऑटोमोबाइल में जो अपना एनाबॉन्ड आता है ना वो भी लगा सकते हैं, एज सच नो इशू, आप उसमें भी चल जाएगा। वो तो और अच्छा हाई टेम्परेचर पे भी काम करता है, तो वो भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए इसकी पैकिंग करते हैं फिर। अच्छा, एक चीज और मैं इसमें बताना भूल गया, आ, इसकी जो वाइंडिंग है ना, जैसे ये जो गुजारिश है मेरी, ये स्पेशली जो अपने वाइंडिंग करते हैं उनके लिए है, क्योंकि देखो हर किसी ने जो है इसका कंस्ट्रक्शन नहीं देखा, ठीक है, और ये चीज़ क्या अभी नहीं है और इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा आ रही है। तो जो हमारे भाई लोग हैं जो कि इसकी वाइंडिंग करते हैं, तो उनको मैं एक तरीका बता देता हूँ। बेसिकली जो थ्री फेज की वाइंडिंग होती है ना, ये लगभग वैसी ही वाइंडिंग होगी इसकी भी। और जो अपने पंखे में वाइंडिंग होती है ना, जो अपन पोल के हिसाब से ज्यादा पोल बढ़ा के वाइंडिंग करते हैं सीलिंग फैन में, बस उसकी तरह ही इसकी वाइंडिंग होगी, ठीक है। तो अगर जो अपने हमारे जो मैकेनिक भाई लोग हैं जो इसकी वाइंडिंग करते हैं, इलेक्ट्रिशियंस है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा आप वो। और फिर आप, आप भी इसकी वाइंडिंग कर सकते हैं, बहुत ईजी है और इसका आगे भी काफी स्कोप है, है ना। तो आप इसकी एक बार देख लीजिए वाइंडिंग, ताकि आपको भी एक नॉलेज इसका पड़ जाए क्या कैसा है, ठीक है। क्योंकि एक से बेहतर दो रहते हैं, सबके साथ मिलकर ग्रो करना वो ज्यादा जरूरी है। तो हमारा सिद्धांत यही है, इसलिए मैं जो है पूरी चीजें दिखाता हूँ ताकि जो भी ये चीज देख रहा है उसको आगे हमेशा मदद मिलती रहे। चलो एक चीज और बता देता हूँ, जो हॉल सेंसर है ना, उसका यहाँ पे काम सिर्फ इतना सा है कि वो जो है जो अपना कंट्रोलर है उसको वो पोजिशनिंग देता है अपने रोटर की, उसके हिसाब से जो है स्पीड आपकी कम या ज्यादा होती है, ठीक है। इसमें हॉल सेंसर रहता है, हॉल सेंसर दो टाइप के आते हैं, डिजिटल और एनालॉग, और इसमें एनालॉग है डिजिटल, ये मैं आपको एक अलग से वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। जो ई रिक्शा में यूज होता है वो अपना डिजिटल रहता है और इसमें शायद अपना एनालॉग रहता है, एनालॉग रहता है। बाकी अगर कुछ इसमें कंफ्यूजन हुआ तो हम बाद में दूर कर दूंगा। ये इसकी प्लेट है, तो इसकी एजेस पे आप जो है ग्लू लगा दीजिए, क्विक फिक्स या फिर एनाबॉन्ड, ठीक है? तो एनाबॉन्ड लगाने के बाद में आप इसको बिल्कुल ऐसा कैसे प्लेस कर दीजिए। मैंने नीचे के एज में लगा दिया है और अब मैं प्लेस कर देता हूँ, ठीक है? बड़े आराम से अंदर जाएगा, ठीक है? कोई ज़बरदस्ती मत करना क्योंकि ये सब एल्यूमिनियम अलॉय है, सब चाइनीज़ है, ठीक है? तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि इस पर आप जो है प्रेशर ना डालें ज़्यादा, नहीं तो ये अलॉय टूटने का भी चांस रहता है, ठीक है? या फिर बैंड हो जाएगा। तो सेफ्टी इज़ मच बेटर, है ना? तो ठीक है, तो इसको हल्का सा पुश कर दीजिए। तो बस ये प्लेट अपनी लग गई, देखो अभी फ्री है ना ये, तो इसको हल्का हल्का सा आप हाथ से पुश करोगे तब भी चले जाएगा, ठीक है। तो ये आपका लग गया अपनी जगह पे। अब इसको हल्का सा हाथ से घुमा लीजिए आप, थोड़ा सा प्रेशर लगेगा लेकिन घूम जाएगा ये, ठीक है। इसकी एजेस पे यहाँ फिर यहाँ से कुछ भी पेचकस से हल्का सा आप जब ट्विस्ट करोगे, जैसे ये है आपका, ठीक है, ये देखो इसका सेंटर, तो इसके देखिए सारे अपने जो होल्स आ गए हैं लाइन में। बस अब हल्का हल्का जो नट बोल्ट है वो डाल के फिक्स करते जाइए और कस दीजिए उसे, और आपकी जो मोटर कंप्लीट हो जाएगी। तो इसमें ग्लू लगाना मत भूलना पैकिंग के बाद में। So thank you so much for watching this video. अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल का अगर कंटेंट अच्छा लगता है तो उसको आप सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है। और please press the bell icon and thank you so much again and जय माता दी।